आसकार दोस्तों मकान बनाने में कितने इंट लगते हैं इसका किलकुलेट कैसे करेंगे पूरे वीडियो को देखे ये दोस्तों इस्टेंडर्ड क्वाल्टी का इंट है इसको देख लिजिए इसकी लंबाई जो है 9 इंच है और इसकी चवडाई 4 इंच और उचाई 3 इंच है दोस्तों इसका देख लिजिए इधर भी जो है तीन इंच है पूरा जो है ये चार इंच है चवडाई पूरा वीडियो को देखे दोस्तों और हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए चलिए देखते हैं किलकुलेट करके ये देख लिजिए दोस्तों चार रूम का का बनाया जाता है लेकिन इसको देख लिजिए इसको जानेंगे तो आप किलकुलेट करना असानी से जानेंगे दोस्तों यदि दोस्तों हमको वे जो मकान बनाने से पहले मिट्टी यदि डालते हैं और मिट्टी को रोकने के लिए दोस्तों निव में कहने का अर्थ मकान ब उसे तो 9 इंच का दिवार उसको बनाना ही पड़ेगा, देख लिजे दोस्तों, दो फित उचाई 9 इंच दिवार, दो फित बनाना है, तो एक फित में 12 इंच होता है, तो 12 गुड़े 2 बरावर 24 इंच उचाई होगा, और इंच की उचाई 3 इंच होता है, मसाला सहित यदि छे दसम लव, आठ पांच इंच लगेंगे दोस्तों, इस कहने करत के एक इंच का 85 परसंट 7 इंच ही लगेगा, 7 इंच, एक इंच को ऐसे रखेंगे, एक इंच का जुड़ाई ही करेंगे, दो फित उचाई तक, तो 7 इंच लगेंगे, लेकिन हम को यहां से यहां तक 12 फित लंबाई जुड़ाई करवाना है, तो इंच की चवड़ाई को अब जान लीजे, 4 इंच था, मसाला सहित 4 इंच, तो 12 फित है, एक फित में 12 इंच, इसलिए 12 गुड़े 12 बराबर 144, 144 बटे 4, बराबर 32 इंच होगा, दोस्तों, 32 इंच लगेगा, लेकिन कभी ऐसे रखेंगे, लंबा 9 इंच, ऐसे लंबा रखेंगे 12 फित तक, उसको भी देख लेजे, इंच को लंबा जोड़ने पर 144 बटे 9,5 बराबर 15 इंच लगेगा, लेकिन उसको डबल रखेंगे ऐसे, 15 गुड़े 2, 30 इंच लगेंगे, और ऐसे रखते हैं, 4 इंच, चावडाई को इस तरह से रखते हैं, तो 32 इंच लगता है, यानि कि 4 इंच उचा उठाने में 31 इंच लगेंगे, तो हमको 2 फीट उचा करना है, तो 7 गुड़े 31, एक ही इंच का 2 फीट, 7 इंच लगता है, तो 7 गुड़े 31 बराबर 217 इंच, यह 12 फीट यहां से यहां तक 217 इंच, 2 फीट उचाए, तो सभी रूम के लिए कितने लगेंगे, देख लिजिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नाओ, दस, ग्यारा, बारा, बारा दिवार, तो दोस्तों, बारा गुड़े 217 बराबर 264 इंच लगेंगे, अब दोस्तों, यह पूरा होने के बाद आप उपर में 10 फीट उचाई तक अपने रूम को उचा करना चाहेंगे, और 4 इंच करना चाहेंगे, 10 फीट उचाई मकान, 4 रूम में 4 इंच दिवार बनाना चाहेंगे, तो कितना इंच लगेगा देख लिजिए, 10 गुड़े 12 किज, एक फीट में 12 इंच, इसले 12, 10 गुड़े 12 इंच, 120 बटे 3.5 उचाई, तो 34 इंट, एक ही इंट को रखेंगे, तो 34 इंट लगेंगे दोस्तों, 10 फीट तर, अब लंबाई जानते हैं, 15 लगत, 144 बटे 9.5, 9 इंच, इंट का लंबाई है, तो मसाला सहीच साड़े 9, 9, 5, 15 इंट लगेंगे दोस्तों, इसले 15 गुड़े 34, बराबर 510 इंट, 12 फीट, लंबाई को 10 फीट उंचा करने में, 510 इंट लगेंगे, दोस्तों, 510 इंट लगेंगे, लेकिन हमारे पास 12 दिवार है, इसले 510 गुड़े 12, बराबर 6,120 इंट लगेंगे दोस्तों, 4 इंच दिवार उठाने में, 4 रूम, 12 बारा के रूम में, 6,120 इंट लगेंगे, 10 फीट की उचाहिने, यदि 9 इंच का दिवार बनाते हैं, तो 12,240 होगा इसका डबल, दोस्तों, इसको कम जादा कर सकते हैं, दोस्तों, 4 इंच की दिवार में, 2604 निव वाले को जोडेंगे, तो 8,724 इंच लगेंगे, इस तरह से किर्कुलेट असानी से, इजी तरीका से कर सकते हैं, दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेर कीजिए, धन्यवार,